Hello everyone, welcome to Learning Science. आज का हमारा टॉपिक है free electron theory of metals. Introduction यहाँ पर दिया है बहुत सारे physical properties metals का, जैसे कि thermal conductivity, electrical conductivity, specific heat, magnetic susceptibility, वो सारे जो है हम Free electron theory के बेसिस पर एक्सप्लेन करते हैं। और ये जो थ्योरी है उसको पहली बार Drude और Lorentz ने दिया था क्लासिकल लॉज ऑफ Physics को अप्लाई करके, लेकिन ये heat capacity पर अप्लाई नहीं हुआ। जो paramagnetic susceptibility है conduction electrons का, उसको वो एक्सप्लेन नहीं कर पाया, ठीक है। Though it explain properties like Ohm's law and metallic lustre, लेकिन ये Ohm's law को एक्सप्लेन कर पाया, metallic lustre को एक्सप्लेन कर पाया free electron theory of metals, ठीक है। और ये क्लासिकल लॉज ऑफ Physics पर बेस था। और ये जो डिफिकल्टीज है classical theory का, उसको रिमूव किया गया statistics को यूज करके, ठीक है। अब ये जो classical theory में हमें डिफिकल्टीज मिला, जैसे कि हम heat capacity को एक्सप्लेन नहीं कर पाए, paramagnetic susceptibility को एक्सप्लेन नहीं कर पाए, तो हमने statistics का यूज़ किया। तो पहले हम जो है classical theory के बारे में पढ़ेंगे, ब्रीफ में थोड़ा सा ही पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम quantum theory के बारे में पढ़ेंगे जो कि Sommerfield ने दिया था। Drude Lorentz classical theory भी हम कहते हैं Free electron gas model को, क्योंकि उसको Drude एंड Lorentz ने दिया था। इसको कॉपी पर करते हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा आसानी से समझ में आएगा। Drude and Lorentz classical theory topic का नाम है। सबसे पहले जो है Drude ने 1900 में, साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है, classical theory के बारे में बताया। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जो मेटल का क्रिस्टल होता है उसके अंदर एक कोर होता है जो कि पॉजिटिवली चार्ज होता है, ठीक है, एक सेंटर होता है जिसमें पॉजिटिव आयन होगा, जिस पर पॉजिटिव चार्ज होगी, फिर valence electrons होता है। अब ये जो valence electrons है वो फ्री टू मूव है, वो मूवमेंट कर सकता है, ओके, ये स्टेशनरी नहीं है। तो अगर ये मूव कर सकता है तो मूव करके क्या मेटल के क्रिस्टल को छोड़कर चला जाता है? नहीं, ठीक है, ये लीव नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज है, सेंटर में एक पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में अट्रैक्शन होगा, इसलिए ये लीव नहीं कर पाता है, ठीक है, ये छोड़कर नहीं जा सकता है क्योंकि जो बीच में पॉजिटिव आयन है वो उसको अट्रैक्ट कर रहा है, तो वो उसके पुल के बाहर नहीं जा सकता। ये जो आयन का कोर है हमारा, उसका पोटेंशियल फील्ड जो है वो यूनिफॉर्म होगा, हर जगह पर इसका पोटेंशियल सेम होगा, ठीक है। तो इसलिए हम मानते हैं कि इसका पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट है, Drude ने कहा, ओके, Drude ने माना और इसको हम जो है ज़ीरो मानते हैं, टेकन एज ज़ीरो। जो पोटेंशियल एनर्जी है इस केस में ज़ीरो होगा। कन्वीनियंस हमारे आसानी के लिए हम ज़ीरो मानेंगे क्योंकि हर जगह पर पोटेंशियल में कोई चेंज नहीं होगा। तो हम सिर्फ यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी के साथ डील करेंगे और काइनेटिक एनर्जी मूवमेंट की वजह से आता है, इस इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के वजह से हमें मिलेगा। अब ये जो इलेक्ट्रॉन है हमारा, जिसको हम valence electron कहते हैं, जो कि फ्री टू मूव है, ठीक है, वो जो है परफेक्ट गैस के मॉलिक्यूल की तरह बिहेव करता है। जो आइडियल गैस होता है ना हमारा परफेक्ट गैस, उसमें जो मॉलिक्यूल्स होता है उसकी तरह बिहेव करता है ये इलेक्ट्रॉन, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, Free electron gas भी कहते हैं। और इस थ्योरी को हम Free electron gas model भी कहते हैं। Drude ने 1900 में ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन की, ठीक है। फिर उनके बाद आए 1999 में Lorentz, 1909 में, ठीक है, 1900 में Drude ने ये सारा एक्सप्लेन किया। उन्होंने ये जो Free electron gas है ना हमारा, उस पर मैक्सवेल बोल्ट्जमैन statistics अप्लाई किया। यही है आज का हमारा topic, Drude and Lorentz classical theory. अब ये जो थ्योरी है और कोई भी थ्योरी, सिर्फ ये थ्योरी नहीं, वो बहुत सारे एक्सपेरिमेंटल फैक्ट्स को एक्सप्लेन कर पाता है, इंक्लूडिंग दिस वन, ठीक है। तो इसमें कौन से एक्सपेरिमेंटल फैक्ट्स एक्सप्लेन करता है? बहुत सारे हैं, कुछ ही मैं यहाँ पर बता दूंगी। सबसे पहले जो डेंसिटी होता है हमारा, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर के, वो कोई भी थ्योरी बता देगा, ये वाला भी। और यहाँ पर P जो है वो प्रेशर है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल मीन्स एक इंक्रीज होगा दूसरा डिक्रीज होगी, ठीक है। और K अपॉन सिग्मा जो है वो टेम्परेचर से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जहाँ पर K thermal conductivity, sigma electrical conductivity है, वो भी एक्सप्लेन करता है ये वाला थ्योरी या कोई और दूसरा थ्योरी भी। Thermal conductivity और electrical conductivity का रेशियो प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर से। Now book में देखते हैं, P.Drude ने 1900 में सजेस्ट किया कि जो मेटल का क्रिस्टल है उसके अंदर positive ion cores होता है विथ their valence electrons, और उनके साथ साथ valence electrons भी होता है जो बॉर्डर में आउटर शेल में इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। Valence electrons को हम कहते हैं conduction electrons. क्यों कहते हैं इसे conduction electrons? क्योंकि वो electricity कंडक्ट करता है, इसलिए metals में। और ये जो है कहीं भी जा सकता है, फ्री टू मूव है। ये जो positive metal ion है ना हमारा, कोर है सेंटर, उसमें वो आगे पीछे कहीं भी मूव कर सकता है। Coulomb force of attraction होता है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में, और इसी अट्रैक्शन की वजह से जो इलेक्ट्रॉन जो कि कहीं भी जा सकता है वो मेटल को छोड़कर नहीं जाता, ठीक है, उसके आसपास कहीं भी वो मूव करता रहता है। जो पोटेंशियल फील्ड है इस आयन के सेंटर के वजह से वो यूनिफॉर्म होता है। किसी भी पॉइंट पर अगर हम पोटेंशियल देखेंगे तो हमें सेम ही मिलेगा, कोई चेंज नहीं होगा। इसलिए जो पोटेंशियल एनर्जी है हमारे इलेक्ट्रॉन्स का उसको हम कांस्टेंट लेते हैं, और सिंपल बनाने के लिए, कन्वीनियंस के लिए, अपने आसानी के लिए हम पोटेंशियल को बिल्कुल जीरो ही मान लेते हैं। तो हमारे पास बचा सिर्फ काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो हम सिर्फ काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के साथ डील करेंगे। जो म्यूचुअल रिपल्शन होता है इलेक्ट्रॉन्स के बीच में, सारे नेगेटिवली चार्ज है, ठीक है, एक दूसरे को रिपल करेंगे, उसको हमने नहीं माना है। और ये भी उन्होंने सजेस्ट किया कि जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है metals में वो जो है एटम्स की तरह बिहेव करता है, मॉलिक्यूल्स की तरह बिहेव करता है। परफेक्ट गैस के, आइडियल गैस में जो एटम्स या मॉलिक्यूल्स होता है ना उसकी तरह बिहेव करता है। इसलिए इन इलेक्ट्रॉन्स को कभी-कभी हम Free electron gas भी कह देते हैं, Fermi gas भी कह देते हैं, या Free electron cloud भी कहते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो Fermi gas और ऑर्डिनरी गैस है हमारा परफेक्ट गैस, उसमें फर्क होगा। सबसे पहले जो Fermi gas है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स होगा और इलेक्ट्रॉन्स जो है वो चार्ज पार्टिकल है, नेगेटिव चार्ज होता है उसमें, जबकि जो नॉर्मल गैस है उसमें एटम्स और मॉलिक्यूल्स होता है जिस पर कोई चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल होता है। दूसरा डिफरेंस है जो इलेक्ट्रॉन्स है Fermi gas में वो ज्यादा होता है, ten raise to power twenty nine पर मीटर क्यूब होता है, जबकि एटम्स या मॉलिक्यूल जो नॉर्मल गैस है हमारा, परफेक्ट गैस है हमारा, उसमें होता है ten raise to power twenty five पर मीटर क्यूब। यहाँ पर ऑर्डिनरी गैस लिखा है ना, ऑर्डिनरी गैस हम मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चार का फर्क है, टेन थाउजेंड का फर्क है, आप देख सकते हो एक खास वॉल्यूम के लिए, तो यही फर्क है, कंसंट्रेशन में फर्क है, ठीक है। नाइनटीन नाइन में Lorentz ने सजेस्ट किया कि ये जो Free electron gas है वो परफेक्ट गैस की तरह मैक्सवेल बोल्ट्जमैन statistics को ओबे करता है, आइडियल गैस की तरह। तो इस classical theory का नाम पड़ा Drude and Lorentz theory, क्योंकि दोनों ने कंट्रीब्यूशन दिया था, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं एक्सपेरिमेंटल फैक्ट्स को, जिसको कोई भी थ्योरी बहुत आसानी से एक्सप्लेन कर देता है। सबसे पहले Ohm's law जो है सारे मेटेलिक कंडक्टर्स ओबे करता है, वो कोई भी थ्योरी बताता है, ये भी बताता है। metals का इलेक्ट्रिकल और thermal conductivity हाई होता है, वो बताता है। Specific Resistivity of metals room temperature पर ten raise to power minus five ohm centimetre होता है, ये भी कोई थ्योरी बता देगा, प्रूव कर देगा। और डीबे टेम्परेचर के अबव जो रेजिस्टिविटी है वो टेम्परेचर से प्रोपोर्शनल होगा, वो जो है कोई भी थ्योरी बता देगा। लो टेम्परेचर पर, लेकिन 20 केल्विन से ज्यादा, ठीक है, उसमें रो जो है वो टी से नहीं टी पावर 5 से प्रोपोर्शनल होता है। जब भी कभी मैग्नेटिक फील्ड आता है तब रेजिस्टिविटी चेंज हो जाता है, उसको हम Magneto resistance कहते हैं, वो भी कोई भी थ्योरी एक्सप्लेन कर देगा। ज्यादातर metals जो है उसमें क्या होता है, जो रो है हमारा जिसको हम रेजिस्टिविटी कहते हैं वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर से, और ये भी एक्सप्लेनेशन कोई भी थ्योरी दे देगा। Matthiessen's rule के मुताबिक कोई मेटल जिसके अंदर स्मॉल अमाउंट ऑफ इम्प्योरिटी होता है उसमें रो जो है वो rho naught plus rho T के बराबर होता है, ठीक है। जहां पर रो नॉट जो है वो एक कांस्टेंट है और वो जो है इंक्रीज होगा इम्प्योरिटी कंटेंट के साथ, जितना ज्यादा इम्प्योरिटी मेटल में आता जाएगा, कोई और एटम होगा मेटल के साथ साथ वो इंक्रीज होता जाएगा, तब ये रो नॉट इंक्रीज होगा। और रो टी जो है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट पार्ट है रेजिस्टिविटी का, रो का मतलब है रेजिस्टिविटी, ठीक है, ये टेम्परेचर पे जो डिपेंड होता है रेजिस्टिविटी, ऊपर मैंने बताया रेजिस्टिविटी टेम्परेचर पर कैसे डिपेंडेंट होता है, दो केसेस है, वो वाला पार्ट है। अब डीबे टेम्परेचर के अबव, ठीक है, डीबे टेम्परेचर के ऊपर जो रेशियो है थर्मल और electrical conductivity का वो टी से प्रोपोर्शनल होता है और उसे हम कहते हैं Wiedemann Franz law, Wiedemann Franz law, ठीक है, Wiedemann Franz law कहते हैं, जहां पर जो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है वो हर metals का सेम होगा, ये भी कोई भी थ्योरी एक्सप्लेन कर देगा। और जीरो केल्विन पर मेटल जो है Superconductivity दिखाता है, ये बहुत सारे अलग टॉपिक्स है, ठीक है, ये भी कोई भी थ्योरी बता देगा। On the basis of free electron theory, free electron theory के बेसिस पर जो नीचे दिए गए properties है उसको एक्सप्लेन किया जाता है, जो कि हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये कुछ properties था metals का जो कि कोई भी थ्योरी एक्सप्लेन कर देता है। तो यही था आज का हमारा topic free electron theory of metals, जिसमें हमने Introduction के बारे में पढ़ा और Free electron gas model के बारे में भी पढ़ा, जिसको हम कहते हैं Drude Lorentz classical theory.